श्रीमद् भागवतम में श्री नारद मुनि व्यासदेव को कहते हैं, तद्वाग्विसर्गो जनताग विप्लवो यस्मिन् प्रतिश्लोकमबुध्ययत्यपि नामानन्तस्य यशोऽङ्कितानि यत् शृण्वन्ति गायन्ति गृह्णन्ति साधवा। वो कहते हैं कि जब हम भगवान को ग्लोरीफाई करते हैं तो इस मानव समाज में क्या होगा? विप्लवो अर्थात रेवोल्यूशन, क्रांति मचेगी, लोगों में एक बहुत बड़ा बदलाव आएगा अगर हम भगवान की स्तुति करते हैं तो। तद्वाग विसर्गो जनताग विप्लवो। और इसमें सबसे सबसे बड़ी बात तो ये है कि अगर ये जो ग्लोरिफिकेशन है भगवान का, जो कर रहा है लिखने के माध्यम से या बोलने के माध्यम से, अगर उसके बोलने में और लिखने में कुछ त्रुटियां हैं, कुछ कमियां हैं, तो भी कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। अगर गलतियां हैं फिर भी मानव समाज में क्रांति मचेगी। इसलिए नारद मुनि कह रहे हैं, तद्वाग विसर्गो जनताग विप्लवो यस्मिन् प्रतिश्लोकम अबुद्धयत्यपि। अबुद्धयत्यपि मतलब अगर वो परफेक्ट नहीं है कॉम्पोजिशन, अगर बोलने में ग्लोरिफिकेशन परफेक्ट नहीं है तो भी उसका इफेक्ट उतना ही होगा। क्यों? क्योंकि ये भगवान का ग्लोरिफिकेशन है। नामान अनंतस्य यशोन्कितानि यत्, भगवान के नाम का जब हम यश ग्लोरी जब स्प्रेड करते हैं तो जो सिंसियर लोग हैं, शृण्वन्ति गायन्ति गृह्णन्ति साधवा, जो साधुत्व जिनके अंदर है या जो सिंसियर हैं वो इससे आकर्षित हो जाएंगे। श्रील प्रभुपाद इस श्लोक के परपोर्ट में लिखते हैं कि कैसे वो खुद, वो उनके लिए इंग्लिश लैंग्वेज उनके लिए फॉरेन था, वो बंगाल से थे और वो लिखते हैं कि मैं, मेरे लिए इंग्लिश फॉरेन लैंग्वेज है और मैं इंग्लिश में लिख रहा हूँ, ये ट्रांसलेशन कमेंट्री लिख रहा हूँ भागवतम में, और इसमें निश्चित रूप से बहुत मिस्टेक्स होंगे, पर मुझे पूरा विश्वास है, ऐसा श्रील प्रभुपाद कह रहे हैं, क्योंकि मेरी, मेरा जो डिज़ायर है वो बहुत सिंसियर है, मैं krishna का ग्लोरिफिकेशन करना चाहता हूँ, इसीलिए मुझे पूरा विश्वास है कि इस ग्रंथ से, इस लेख से मानव समाज में बहुत बदलाव आएगा, लोग इसे स्वीकार करेंगे, लोग shri krishna को अपने जीवन में अनुभव करेंगे। और ये श्रील प्रभुपाद, प्रभुपाद का जो कॉन्फिडेंस था वो shri krishna के इस जो ट्रांसेंडेंटल नेम का जो पोटेंसी है, जो भगवान के नाम के जो शक्ति है, उस पर था। इसलिए श्रील प्रभुपाद जब अमेरिका गए तो उन्होंने कहा कि मैं, उन्होंने जब इंडिया में डिवोटीज़ को कहा, लोगों को कहा कि मैं जा रहा हूँ अमेरिका, उन्होंने ऐसा नहीं कहा कि मैं जा रहा हूँ, उन्होंने कहा कि श्रीमद् भागवतम अमेरिका जा रहा है। श्रीमद् भागवतम को हम अमेरिका भेज रहे हैं, पर क्योंकि श्रीमद् भागवतम ग्रंथ पुस्तक के रूप में है तो मैं इनका सेवक बनकर जा रहा हूँ। श्रील प्रभुपाद को पूरा कॉन्फिडेंस था कि अगर हम श्रीमद् भागवतम को प्रामाणिकता से प्रस्तुत करेंगे तो जो सिंसियर लोग हैं वो भगवान को एक्सेप्ट करेंगे। जब श्रील प्रभुपाद अमेरिका में गए तो उनको आप देखिए, अगर आप बाहरी रूप से देखेंगे तो श्रील प्रभुपाद बंगाल के थे, उनका एक्सेंट भी हैवी बंगाली एक्सेंट था। तो जब वो बोलते थे तो जैसे उन्होंने शुरुआत के दिनों में जब लेक्चर में कहा Chaitanya Mahaprabhu has come to save all of you, तो बंगाल, बंगाल का जो एक्सेंट थोड़ा हैवी रहता है। तो जब प्रभुपाद ने कहा, प्रभुपाद कहना चाहते थे कि Chaitanya Mahaprabhu has come to save all of you, आपको बचाने के लिए आए हैं। पर प्रभुपाद के मुंह से वो श, स श बोलते थे Prabhupada, save all of you. तो जो हिपीज बैठते थे क्लास में, उनके लंबे बाल थे, तो उनको लगा प्रभुपाद कह रहे हैं कि चैतन्य महाप्रभु आके हमको शेव कर देंगे। तो वो ऐसे एक दूसरे को देखने लगे। फिर श्रील प्रभुपाद को समझा कि उन्होंने क्या कहा, तो श्रील प्रभुपाद ने हंसकर कहा Chaitanya Mahaprabhu has come to shave and save both, Chaitanya Mahaprabhu दोनों करेंगे, और सब हंसने लगे। और श्रील प्रभुपाद शुरुआत के दिनों में अमेरिका में 1966 में जब ये जो लड़के आते थे, युवक नवयुवक आते थे, वो भगवान को नहीं जानते थे, shri krishna तो दूर की बात, चैतन्य महाप्रभु मतलब उन्हें कुछ पता नहीं था। और श्रील प्रभुपाद उन्हें चैतन्य महाप्रभु और सनातन गोस्वामी का जो मीटिंग है उसके ऊपर उन्होंने 3 महीना लेक्चर दिया। और जो आगे लड़के बैठते थे लेक्चर्स में, जैसे स्टीव जो आगे जाके सत्स्वरूप महाराज बने, फिर कीत आते थे, उनका नाम बाद में हुआ कीर्तनानंद स्वामी, फिर वॉली उमापति, ब्रूस ब्रह्मानंद, ये सब क्लास में बैठते थे और वो नोट्स लिखते थे श्रील प्रभुपाद के लेक्चर का। तो जब श्रील प्रभुपाद ने कहा चैतन्य महाप्रभु का मीटिंग हुआ सनातन गोस्वामी के साथ, तो उसमें से कोई भी लड़के को समझ में नहीं आया कि सनात, वो सनातन वो ठीक से सुन नहीं पाए, क्योंकि प्रभुपाद का एक्सेंट बंगाली एक्सेंट था। तो उन्होंने अपने नोट्स में लिखा, किसी ने लिखा सनातन को सन टैन लिखा, किसी ने सोनोटोन लिखा, सबने अलग अलग स्पेलिंग लिखा, कोई समझ ही नहीं पाया। पर श्रील प्रभुपाद को विश्वास था कि आपका प्रोनाउंसिएशन भले कैसे भी हो, पर अगर आपका डिज़ायर सिंसियर है krishna का ग्लोरिफिकेशन करने का, तो लोगों का हृदय में परिवर्तन निश्चित रूप से आएगा। इसलिए श्रील प्रभुपाद परपोर्ट में लिखते हैं कि अगर आपके घर में आग लग गया और आप किसी विदेश में जहाँ पे आपको भाषा नहीं आता और आपको जाके उस व्यक्ति को कहना है कि आपके घर में आग लगी है, तो जब आप जाकर कहते हो, हालांकि आपको भाषा नहीं आता, क्या आप कम्युनिकेट नहीं कर सकते? क्या आप बोल नहीं पाओगे उसे फुल कॉन्फिडेंस के साथ कि मेरे घर में आग लगी हुई है? आप कुछ तो करके बताओगे, कैसे तो करके इंडिकेट करके, चिल्ला के, कुछ बोल के, कैसे तो करके आप उसे कम्युनिकेट करोगे। तो श्रील प्रभुपाद कहते हैं उसी प्रकार संसार दावानल, इस भौतिक जगत में आग लगी हुई है, लोग पीड़ित हैं, लोग तीन गुणों के प्रकोप से बहुत परेशान हैं। तो उस समय जब एक सिंसियर प्रचारक जाकर भगवान के संदेश को लोगों को पहुंचाता है, तो भले उसमें त्रुटियां हैं, भले उसमें कमियां हैं, पर क्योंकि वो सिंसियरली बता रहा है उनको कि इस संसार में दावानल है, यहाँ पर आग लगी हुई है, हमें shri krishna का आश्रय लेना है, तो जब वो बड़े सिंसियरली जब कोई डिवोटी जाकर प्रचार करता है तो लोगों का उसके, लोगों के हृदय में उसका असर पड़ता है। इसलिए श्रील प्रभुपाद चाहते थे कि we glorify Krishna without fear. आप देखिए श्रील प्रभुपाद अमेरिका गए और उन्हें वहाँ पे वो सेवेंटी ईयर्स, सत्तर साल के थे, और वहाँ पर हिपीज का एक रूल था कि जो भी तीस साल के ऊपर व्यक्ति हैं उनकी किसी भी बातों पर विश्वास नहीं करना चाहिए, ऐसा वो लोग सोचते थे। और श्रील प्रभुपाद एकदम बुजुर्ग वैष्णव सेवेंटी ईयर ओल्ड वहाँ पर गए और जब वो प्रचार कर रहे थे, वो एक बार बॉस्टन में गए और वहाँ पर सारे हिपीज खड़े हैं क्लास में, और श्रील प्रभुपाद क्लास शुरू करते हुए बोल रहे हैं, मैं आप सबको धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आपने मुझे आज एक अवसर दिया है श्री कृष्ण को ग्लोरीफाई करने का। तो श्रील प्रभुपाद के लिए हर एक अवसर जो है वो श्री कृष्ण का ग्लोरिफिकेशन था। तो श्रील प्रभुपाद ने कभी कसर नहीं छोड़ा। जैसे वो डॉक्टर मिश्रा के योगा स्टूडियो में वो योगा सिखाते थे डॉक्टर मिश्रा, और एंड में श्रील प्रभुपाद को बुलाते थे बोलने के लिए, कीर्तन करने के लिए, तो श्रील प्रभुपाद कृष्ण का ग्लोरिफिकेशन करते थे। तो Srila Prabhupada never missed a chance to glorify Krishna, क्योंकि श्रील प्रभुपाद श्री कृष्ण के ही एकदम निकट के पार्षद थे। अपने भजन में श्रील प्रभुपाद लिखते हैं, तुम्हारा मिलन भाई आभारा से सुख पाए, गोचारणे घूरी दिन भोरा, कट्टा बन्ने छुट्टा छुट्टी बन्ने खाए लुट्टा पुट्टी, से दिन कबे हबे मोरा। वो कहते हैं कि तुम्हारा मिलन भाई कृष्ण, मैं कितना ईगर हूँ, कितना डेस्परेट हूँ आपसे मिलने के लिए। तुम्हारा मिलन भाई आभार से सुख पाए, कब मैं बहुत बड़े आनंद से आभार व्यक्त करते हुए गोचारणे गुरी दिन भोर, मैं आपके साथ गौओं को चराने के लिए वृंदावन में जाऊंगा। कट्टा बनने छुट्टा छुट्टी बनने का है लुट्टा पुट्टी, कब मैं आपके साथ रेसलिंग करूंगा वृंदावन के पैस्चरिंग ग्राउंड्स में, कब आपके टिफ-, टिफिन बॉक्स से जो माँ यशोदा ने पैक किया है वो मैं लूंगा, मैं आपके साथ मेरा जो टिफिन बॉक्स है मैं आपके पास शेयर करूंगा। ऐसे एक बहुत ही पर्सनल प्रेयर श्रील प्रभुपाद ने कंपोज किया है। तो Srila Prabhupada had a very personal sweet relationship with Krishna, और श्रील प्रभुपाद चाहते थे कि हम सब भी वो एक्सपीरियंस करें, श्री कृष्ण के साथ जो एक पर्सनल रिलेशनशिप है वो हम सब भी एक्सपीरियंस कर सकते हैं। इसलिए we have to simply take this instruction, और वो इंस्ट्रक्शन ये है कि Glorify Krishna, कृष्ण की स्तुति कीजिए बिना हिचकिचाए, बिना किसी डर के। हरे कृष्णा।
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए hare Krishna टेलीविजन और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें seven triple six eight three nine eight three nine.